हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका फिर से एक नए इंफोमेटिव वीडियो में दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी लड़के से फ्लर्ट करने का सही तरीका होता क्या है दोस्तो इस वीडियो में आपके साथ मैं कुछ ऐसे टिप्स शेयर करने वाला हूँ जिनको पूरा देखने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा कि लड़कें से फ्लर्ट करने का सही तरीका होता क्या है दोस्तो जब हमको कोई लड़की अच्छी लगने लगती है या फिर उस लड़की पर हमारा दिल आ जाता है तो फिर हम उसको पटाना चाहते है और उसको अपनी गर्फरेंड बनाना चाहते है किसी भी लड़की को अपने प्रेमी का बनाने से पहले आपको उसकी दिल में प्यार की फिलिंग जगाना बहुत ही जरूरी होता है और उसको यह एहसास दिलाना बहुत जरूरी होता है कि आप उसको लाइक करते हो पसंद करते हो लेकिन बहुत ऐसे लड़के हैं जिनको इनको करने का सही तरीका पता नहीं होता है दोस्तों यदि आपको वो लड़की अच्छी लगने लगी है और आप उस लड़की के साथ फ्लर्ट कर सकते हो और इससे उस लड़की को एहसास होने लगेगा कि आप उसको पसंद करते हो और फिर धीरे धीरे आप उस लड़की को इंप्रेस करके पटा सकते हो तो दोस्तों मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को येंट तक जरूर देखिए तो चलिए जानते हैं लड़कीों से फ्लर्ट करने के टिप्स सबसे पहली टिप है लड़कीों से बात करना दोस्तों किसी भी लड़की के साथ फ्लर्ट करने से पहले आपको उस लड़की से बात करना बहुत जरूरी है क्योंकि जब तक आप उस लड़की से बात नहीं करोगे तो आप उसके साथ मजा मस्ती नहीं कर सकते हो या फिर उसके साथ मजाप नहीं कर सकते हो यदि आप उस लड़की से पहले ही बात कर रहे हो तो आपका काम और आसान हो जाएगा लेकिन यदि आप उस लड़की से बात नहीं करते हो या फिर वो लड़की अंजान है तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हम उसके लिए भी आपके साथ टिप शेर करेंगे तो चलिए जानते हैं अगली टिप दूसरी टिप है आई कॉंटक्स बनाए लड़कियों से फ्लर्ट करने का ये सबसे अच्छा और कारगर तरीका है आप जिस किसी भी लड़की को लाइक करते हो तो आपको सबसे पहले आपको उस लड़की से आई कॉंटक्स बनाना चाहिए इससे एक अलग फिलिंग पैदा होती है लेकिन एक बात जरूर ध्यान रखे कि ऐसा ना हो कि आप लगातार उस लड़की को घूरते रहों और फिर वो लड़की आपको नापसंद करने लगे क्योंकि कभी-कभी सतत घूरना लड़कियों को अच्छा नहीं लगता है और वो लड़की आपसे नाराज हो जाएगी तो दोस्तों आप कभी-कभी उससे आई कॉंटक्ट बनाने के कोशिश करें और हाँ एक बात तो है जो मैं आपको बताना ही भूल गया आप उस लड़की से जब कभी-भी बात कर रहे हो तो आप उससे आई कॉंटक्ट बना कर ही बात करें इधर-उदर देखे बिल्कुल बात ना करें अगला तरीका है उसकी तारीफ करें दोस्तो, दुनिया में ऐसी कोई भी लड़की नहीं है जिसको अपनी तारीफ सुनना पसंद नहीं होगा हर लड़की को अपनी तारीफ सुनना सबसे अच्छा लगता है और जब कोई लड़का उसकी तारीफ करें तो वो बहुत खुश हो जाती है आपको भी उस लड़की की तारीफ करना चाहिए जब कभी भी आप उस लड़की से बात कर रहे हो तो आप उसके इसमाईल की तारीफ करें उसकी ड्रेस कितनी खुबसूरत लग रही है इसकी तारीफ करें और भी कई तारीफें आप कर सकते हो लेकिन एक बात मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा कि आप कभी भी उसकी जूटी तारीफ ना करें इससे उस लड़की को पता चल जाएगा कि ये लड़का मेरी जूटी तारीफ कर रहा है यदि आप लोगों को पता नहीं है कि तारीफ किस तरह से की जाती है तो हम उसके लिए भी वीडियो जरुद बना के लिए के आएंगे तो देखिए अगली टीप है अच्छे टॉपिक पर बात करें दोस्तों आपको हमेशा उस लड़की से अच्छा अच्छे टॉपिक पर बात करनी चाहिए जिसमें उसको भी इंट्रेस्ट आए तभी आप दोनों बात लंबी-लंबी कर सकते हो और आप उसको ज्यादा इंप्रेस कर पाओगे आपको कभी भी गलती से कोई भी ऐसे टॉपिक पर बात नहीं करनी चाहिए जिसको वो लड़की ना पसंद करें दोस्तों यदि आप लोगों से कोई भी गलती हो जाए तो आपका पूरा काम बिगड सकता है और वो लड़की आपसे कभी नहीं पटेगे तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि लड़के बहुत ही ज्यादा जल्दी ट्रैक से फिसल जाते हैं और कुछ भी बात करने लग जाते हैं लेकिन यहाँ पर आपको ऐसा नहीं करना है आपको ट्रैक में रहके ही बात करनी है तब ही वो लड़की आपको इंप्रेस कर पाएगी या फिर आप उसको इंप्रेस कर पाऊगी अगला तरीका है हलकी फुलकी मजा करें जब आपको लगे कि अब आप दोनों अच्छे दोस्त बन रहे हो तब आप उसके साथ हलकी फुलकी मजा मस्ती कर सकते हो ये लड़कियों को भी अच्छा लगता है लेकिन एक बार में फिर यहाँ पर कहना चाहूँगा कि मजा कमस्ती करना अच्छी बात है लेकिन हमेशा लिमिट में ही होना चाहिए कहीं ऐसा ना हो जाए कि आप ज़्यादा एकसाइटेड हो जाओ और कुछ ऐसी हरकत कर दो कि वो लड़की आपको ना पसंद करें या फिर आपसे नाराज हो जाए आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपको एक दाइरे में रहकर ही ये सब कुछ करना है क्योंकि आप उसके साथ शुरू में फ्लर्ट कर रहे हो वो अभी तक आपकी गर्फरेंड नहीं बनी है और जब आप वो आपकी गर्फरेंड बन जाएगी तब आप उसके साथ जो चाहे वो कर सकते हो वो शायद हमें आपको बताने की जरूरत नहीं है तो अगला तरीका है चेहरे पर स्माइल रखें दोस्तों किसी भी लड़की को जल्दी से जल्दी इंप्रेस करने के लिए आपको अपने फेस पर स्माइल रखना बहुत ही जरूरी है इसे लड़की को लगेगा कि लड़का फ्रेंडली नेचर का है और लड़कियों को ऐसे लड़के बहुत पसंद आते हैं जो कि फ्रेंडली नेचर के होते हैं बहुत से लड़के ऐसे होते है जो कि सोचते है कि यदि किसी लड़की का दिल जीतना है तो हमको सीरियस रहना चाहिए दोस्तो ये केवल फिल्मों में होता है, रियर लाइभ में लड़की ऐसे लड़के को ज्यादा लाइक नहीं करती है उसको हमेशा friendly nature के लड़के अच्छे लगते हैं जब कभी भी आप उस लड़की से बात करते हो तो अपने चहरे पर एक प्यारी सी smile बना कर रखिये तो वो लड़की आपको like करने लगेगी तो मेरे प्यारे दोस्तों ये था किसी भी लड़की से flirt करने के लिए कुछ अच्छे अच्छे tips तो friends मैं आपको उम्मीद करता हूँ कि ये tips आपको अच्छे लगे होंगे और आपको ये वीडियो ये हमारा content कैसा लगा या आप हमें comment करके ज़रूर बताईए और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आपके दोस्तों के साथ Facebook के WhatsApp पे आप ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए और धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को ये अंट तक देखने के लिए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में धन्यवाद